hello friends, आज हम ब्यूटीफुल सा Boatneck Blouse design बनाएंगे फ्रंट पार्ट में। इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने टफेटा का फैब्रिक लिया हुआ है। आप किसी और फैब्रिक में भी इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। मैंने प्रिंटेड फैब्रिक को यूज़ किया हुआ है यहाँ पर, और यहाँ पर अस्तर का कपड़ा लिया हुआ है। नॉर्मल आप जितना कपड़ा लेते हैं ब्लाउज़ के लिए इतना ही कपड़ा आपको लेना है। और ये डिज़ाइन इससे पहले आपने यूट्यूब पर शायद ही देखा होगा, बहुत यूनिक डिज़ाइन है। इसका मेज़रमेंट आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। इसी मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग हम इस ब्लाउज़ की cutting karenge. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम अस्तर पर cutting karenge. तो यहाँ पर मैंने अस्तर के कपड़े को डबल फोल्ड करके रख लिया है। ये देखिए टू लेयर से। अब सबसे पहले हम कपड़े को सीधा कर लेंगे। तो इस तरीके से स्केल की हेल्प से मैंने सीधा कर दिया है। अब लंबाई का निशान लगाएंगे ब्लाउज़ की। तो जितनी भी लंबाई तैयार चाहिए उसमें हमें एक इंच प्लस करना होता है। मुझे पंद्रह इंच लंबाई तैयार चाहिए तो मैंने सोलह ली है, एक इंच सिलाई मार्जिन के लिए। और यहाँ पर सीधी लाइन बना देंगे। उसके बाद शोल्डर का निशान लेंगे। तो शोल्डर मेरे केस में पंद्रह इंच है, तो पंद्रह का आधा हम साढ़े सात लेंगे, क्योंकि यह Boatneck Blouse है और Boatneck Blouse में एग्जैक्ट शोल्डर का आधा लेते हैं। अब इसके बाद में आर्म होल लेंथ साढ़े छः लेंगे थर्टी फोर साइज़ के लिए, सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस, और यहाँ पर सीधी लाइन बना देंगे। अब हम गले की चौड़ाई का निशान लगाएंगे नेक विड्थ का। तो ये Boatneck है, इसीलिए मैं चार इंच लूँगी यहाँ पर नेक विड्थ। और नेक लेंथ हम यहाँ पर लेंगे थ्री पॉइंट फाइव इंचेस, साढ़े तीन इंच। तो ये साढ़े तीन इंच तक हम सीधी लाइन बना देंगे और यहाँ पर भी लाइन बनाकर शेप लगा देंगे। अब इसके बाद में शेपर रख देंगे और ऊपर की तरफ से रखना है शेपर को, क्योंकि इसका नेक शेप डीप नहीं दिया जाता है। अब यहाँ पर हम एक इंच लेंगे आर्म होल शेप के लिए, क्योंकि यह फ्रंट पार्ट है, एक इंच पर मार्क कर देंगे। उसके बाद में यहाँ पर हाफ इंच शोल्डर डाउन करेंगे हम आर्म होल वाली साइड से। इसमें नेक डीप होता तो हम नेक वाली साइड से करते और तिरछी लाइन बना दी है। अब यहाँ पर चेस्ट का फोर्थ पार्ट करेंगे। थर्टी फोर चेस्ट का फोर्थ पार्ट साढ़े आठ हुआ, प्लस मैंने इसमें डेढ़ इंच सिलाई मार्जिन लिया है। कमर मेरी साढ़े सात है, सॉरी थर्टी है, तो थर्टी का फोर्थ पार्ट साढ़े सात हो जाएगा। प्लस इसमें डेढ़ इंच हम सिलाई मार्जिन लेंगे, प्लस एक इंच डाट के लिए लेंगे। तो इस तरीके से हम चेस्ट और कमर को बराबर लेंगे। अब यहाँ पर शेपर रखकर शेप लगा देंगे। फ्रंट पार्ट का शेप इस तरीके से थोड़ा सा बाहर की तरफ निकालते हुए लगाते हैं हम, तो फिटिंग अच्छी आती है, सल नहीं बनते हैं। अब सीने का दसवां हिस्सा लेंगे। चौंतीस सीने का दसवां हिस्सा थ्री पॉइंट फोर होगा और यहाँ पर एक निशान लगा देंगे। हम प्रिंसेस कट के डार्ट लगा रहे हैं। अब शोल्डर की तरफ इंच टेप रखकर बस पॉइंट का निशान लगाएंगे। मेरा बस पॉइंट दस है तो मैं यहाँ पर साढ़े दस पर निशान लगा दूँगी और नीचे की लाइन तक हम इसे सीधा मिला देंगे। आपको सीने का दसवां हिस्सा निकालना है सबसे पहले और गले की साइड से निशान लगा देना है। अब इस लाइन के दोनों साइड हम आधा आधा इंच पर मार्क कर देंगे और अब स्केल की हेल्प से इसे तिरछा मिला देंगे।
अब यहाँ पर हम शेपर लेंगे और आर्म होल वाली लाइन में इसे ज्वाइन कर देंगे। और इस तरीके से आप किसी भी साइज़ का डार्ट पॉइंट निकाल सकते हैं दसवां हिस्सा लेकर। तो इस तरीके से मैंने शेप लगा दिया है, बहुत ही स्मूथली शेप बन जाता है। अब यहाँ से गोल देते हुए थोड़ा सा गोलाई में इसे मिला देंगे। तो इस तरीके से मैंने मिला दिया है और ये बस्ट पॉइंट का मार्क कर दिया है। अब हम इसकी cutting कर लेंगे पूरी। बस पॉइंट का निशान आपको ज़रूर लगाना है क्योंकि वहाँ पर हमें छोटे छोटे से कट लगाना है, इसीलिए आप बस पॉइंट का निशान ज़रूर लगाएँ। तो इस तरीके से हम इसी की cutting कर लेंगे। ये जो बीच का पार्ट है आपको इसे कट कर कर निकाल देना है। ये अलग तरह का प्रिंस कट है। आप यहाँ चाहे तो डेढ़ की जगह दो इंच मार्जिन भी ले सकते हैं, वो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। अब यहाँ पर बीच में हम कट लगा देंगे छोटे छोटे से, जहाँ बस पॉइंट का मार्क था, ताकि जॉइंट करते वक्त प्रॉब्लम ना आए। अब यहाँ पर मैंने मेन फैब्रिक पर भी इसकी cutting कर ली है इन पार्ट्स की। अब हम सिलाई करेंगे तो सबसे पहले मैंने बीच वाला पार्ट लिया है और ये इसकी राइट साइड है, सीधी साइड। इसके ऊपर हम अस्तर का कपड़ा रख देंगे इस तरीके से। अब यहाँ पर हम गले में हाफ हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए सिलाई लगा देंगे, फिर हम इसे पलटेंगे। तो मैंने सिलाई लगा दी है। सिलाई लगाने के बाद हमें छोटे छोटे से कट लगाना है, लेकिन ध्यान रखना है कि सिलाई ना कटे। तो इस तरीके से कट लगाने के बाद हम इसे पलट देंगे तो ये राइट साइड हमें मिल जाएगी। अब यहाँ पर हम फिनिशिंग की सिलाई लगाएंगे और साथ ही यहाँ पर देखिए मैंने इन दोनों हिस्सों को अस्तर और मेन कपड़े को लेकर जॉइन कर लिया है ताकि ये इधर उधर ना खिसके। तो इस तरीके से आपको भी जॉइन कर लेना है। ये देखिए थोड़ा थोड़ा सा कपड़ा लेते हुए अस्तर और मेन कपड़े को, और अब यहाँ पर हम गले में सिलाई लगाएंगे फिनिशिंग की इस तरीके से अस्तर के कपड़े को अंदर की तरफ करते हुए। तो इस तरीके से ये मेरी सिलाई लग गई है। अब यहाँ पर भी हम ये जो आसपास का हमारा फैब्रिक है जिसे हमें ज्वाइन करना है प्रिंसेस कट का cutting वाला, यहाँ पर भी हम सिलाई लगा देंगे ताकि कपड़ा हिले ना प्रिंसेस कट की हमारी ज्वाइन करते वक्त। तो इस तरीके से मैंने इसे भी स्टिच कर दिया है सभी साइड से। और यहाँ पर जो अब एक्स्ट्रा रह रहा है उसे आपको कट कर देना है ताकि हम जॉइन करते वक्त कंफ्यूज ना हो। अब यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इस फैब्रिक में भी अस्तर को और मेन कपड़े को जॉइन कर लिया है, देख सकते हैं इन दोनों साइड्स में भी। ये देखिए सिलाई लगाकर, और इसे आपको आमने सामने रखना है। गोलाई वाले पार्ट को हम इस तरफ छोड़ेंगे, इस तरीके से रख लेंगे हम, और इस वाले पार्ट को भी इस तरीके से रख लेंगे। गोलाई वाला पार्ट इधर रहेगा और ऐसे ज्वाइन करेंगे। अब मेरे तीनों पार्ट की राइट साइड है तो हम इस तरीके से इसे ज्वाइन करेंगे, इस पर उल्टा करके दोनों राइट साइड अंदर रहेगी।
तो देखिए, मैं आपको एक तरीका बताती हूँ, नीचे की साइड से कमर की तरफ से मैं जॉइन कर रही हूँ। बहुत लोगों को प्रॉब्लम आती है ना कि उनका छोटा बड़ा हो जाता है, तो आप इस तरीके से जॉइन कीजिएगा। अब यहाँ पर देखिए कट यहाँ पर बिल्कुल दोनों बराबर आ रहे हैं, किसी भी पार्ट को मुझे खींचना नहीं पड़ा है। आप आर्म होल की तरफ से जॉइन करते हैं ना तो बड़ा छोटा होने की बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। आप एक बार कमर की साइड से जॉइन करके देखिए, आपको ये प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं आएगी। तो आप एक बार ये तरीका ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इस तरीके से एक पार्ट मैंने जॉइन कर दिया है। अब ये वाला पार्ट देखिए, मैं इस तरीके से जॉइन कर रही हूँ आर्म होल वाली साइड से, लेकिन इस पार्ट में बिगनर्स को काफ़ी प्रॉब्लम आती है, तो आप इस तरीके से भी जॉइन कर सकते हैं अगर आपको आता है तो। अब यहाँ पर मैं कमर पट्टी लगाऊंगी, तो कमर पट्टी के लिए मैंने डेढ़ इंच की पट्टी ली है और ब्लाउज़ की राइट साइड ही मैंने इस पट्टी को स्टिच कर दिया है। डेढ़ इंच चौड़ाई में लिए पट्टी और लंबाई ब्लाउज़ के अकॉर्डिंग लिए पट्टी की। अब इस पट्टी को अंदर की साइड फोल्ड कर देंगे हम, थोड़ा थोड़ा सा मार्जिन लेते हुए सिंगल फोल्ड कर रही हूँ मैं पट्टी को। तो इस तरीके से मैंने फोल्ड कर दिया है, कमर पट्टी बना रहे हैं हम। अब इसी ब्लाउज़ की उल्टी साइड इस तरीके से टर्न कर देंगे और पाँच नंबर की सिलाई लगा देंगे। मैं यहाँ पर कच्चा कर रही हूँ, मैं बाद में तुरपाई भी करूँगी किनारी किनारी पर, तो इसीलिए मैं पाँच नंबर की सिलाई लगा रही हूँ। अब यहाँ पर ध्यान रखना है कि प्रिंसेस कट के डार्ट आपके दोनों सेंटर में रहे, इस तरीके से इनकी सिलाई। तो मेरी कमर पट्टी बन गई है। अब कमर पट्टी बनने के बाद में हम जो डिज़ाइन बनाएंगे उसमें आपको ध्यान देना है कि वो आपकी राइट हैंड की साइड रहेगी, तो उसी को फोकस करके आपको cutting करना है सारी। तो ये राइट हैंड की तरफ रहेगी और हमें इस डार्ट तक के मेज़रमेंट को नाप लेना है, लेफ़्ट हैंड तक के डार्ट को, और इससे हमें डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेना है। आप चाहे तो दो इंच भी एक्स्ट्रा ले सकते हैं क्योंकि हमें यहाँ पर फोल्ड करने के लिए चाहिएगा। तो यहाँ पर मैं दो इंच एक्स्ट्रा लूँगी, आप डेढ़ भी ले सकते हैं। तो मैंने तेरह इंच लिया है। अब इसके बाद में यहाँ से यहाँ पर जो मैं डिज़ाइन अटैच करूँगी वो डेढ़ इंच नीचे रहेगा, डेढ़ से दो इंच तक आप ले सकते हैं। तो मैंने डेढ़ इंच पर एक मार्क कर दिया है। अब इसी के अकॉर्डिंग एक पेपर ले लेंगे। देखिए यहाँ पर मैंने एक न्यूज़पेपर ले लिया है। अब इसकी जो मैं आपको दिखा देती हूँ नाप कर, साढ़े सात इंच लेंथ और विड्थ यहाँ पर थर्टीन इंचेस है, जो कि अभी हमने मेज़र की ना उसी के अकॉर्डिंग मैंने ली हुई है। अब इसी पर हम डिज़ाइन कट करेंगे तो डिज़ाइन यहाँ से तो ज़्यादा रहेगा और यहाँ जाकर बिल्कुल पतला सा हो जाएगा। तो उसी के बेस पर हमें तिरछा इसे cutting करना है, इस तरीके से तिरछा। तो देखिए इसके लिए यहाँ पर हम नीचे की साइड से डेढ़ इंच पर एक मार्क कर देंगे, 1.5 इंच पर, और ऊपर से यहाँ डेढ़ इंच के निशान तक हम तिरछा मिला देंगे इसे इस तरीके से। आप चाहे तो बिल्कुल कोना निकालते हुए भी इसे तिरछा ले सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने बना दिया है। अब यहाँ पर हम इसकी cutting कर लेंगे और ऐसे हमें तीन पीस चाहिएंगे सेम टू सेम लेंथ और विड्थ के। ये जो हम कट कर रहे हैं ना पैटर्न, सेम ऐसे ही हम तीन पीस कट करेंगे कपड़े पर। कपड़ा वेस्ट ना हो इसीलिए मैंने न्यूज़पेपर पर कट कर लिया है। ये कुछ इस तरीके से रहेगा।
अब यहाँ पर अस्तर के कपड़े पर हमें इसे cutting कर लेना है, बिल्कुल बराबर कट करना है, कुछ भी इसमें आपको एक्स्ट्रा लेने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं बिल्कुल बराबर से कट कर लूँगी और ऐसे मैं तीन पीस कट करूँगी। हमारा डिज़ाइन बनाने के लिए हमें तीन पीस चाहिएंगे। तो देखिए मैंने अस्तर के तीन कपड़े कट कर लिए हैं, मैं आपको बताती हूँ, एक, दो और ये तीन कपड़े। अब हम इसकी cutting मेन कपड़े पर कर लेंगे और मेन कपड़े पर कर रहे हैं तो आप एक चीज़ देख लीजिए, आप इस तरीके से रख दीजिएगा तो आपका कपड़ा बचेगा चौकोर में दोनों फैब्रिक को आमने सामने। तो इस तरीके से मैंने मेन फैब्रिक पर भी cutting कर ली है। हमारे मेन फैब्रिक पर ये डिज़ाइन कट करते वक्त आपको ये ध्यान रखना है कि आपको राइट हैंड की साइड अटैच करना है तो उसी के अकॉर्डिंग आपको cutting करना है तीनों को, क्योंकि तीनों हमारी एक ही तरह से अटैच होगी तो राइट साइड हमें ऐसे ही तैयार मिले, तो उसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर cutting करना है। तो इस तरीके मैंने तीन पीस cutting कर लिए हैं। अब ये राइट साइड है मेरी पीस की, तो इस पर हम अस्तर का कपड़ा रखेंगे और जो ये तिरछी वाली साइड है ना, यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे और इसे ज्वाइन कर लेंगे तिरछी वाली साइड पलटने के लिए। तो मैंने सिलाई लगा दी है। ऐसे ही हम तीनों पीस पर भी सिलाई लगाएंगे सेम इसी तरीके से तिरछे में। तो देखिए जो सिलाई हमने लगाई है ना, यहाँ पर हम छोटे-छोटे कट लगा देंगे इस तरीके से। तो ये मैंने कट लगा दिया है। अब हम इसे पलट देंगे तो राइट साइड मिलेगी। अब हमें इस पर फिनिशिंग की सिलाई नहीं लगाना है, हमें प्रेस घुमाना है। फिनिशिंग की सिलाई हम नहीं लगाएंगे, इसे दबाते हुए हम प्रेस से सेट करेंगे। तो मैंने यहाँ पर इसे प्रेस से सेट कर दिया है। ये तीनों पीस मेरे तैयार हो चुके हैं। अब आपको यहाँ ऊपर नीचे रखना है थोड़ा सा इसे, देखिए एक पीस को ऐसे, एक पीस को ऐसे, और ये तीनों पीस बराबर साइज़ के हैं। मैंने अभी इसमें कुछ भी नहीं किया है। अब हम इन्हें कट करेंगे, बराबर करेंगे। तो देखिए तीनों पीस को मैंने ऊपर नीचे रख दिया है। अब हम यहाँ दोनों साइड सिलाई लगाकर इन्हें फिक्स कर देंगे ताकि ये हिले ना। तो देखिए आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर मैंने कितने डिस्टेंस पर रखा है, वन वन इंच मान सकते हैं आप, एक एक इंच के डिस्टेंस पर मैंने आपको इसे रखा हुआ है। और इस तरीके से हम सिलाई लगा देंगे यहाँ पर। सेम ऐसे ही हम इस साइड भी सिलाई लगा देंगे। इस तरफ मैंने पास पास रखा हुआ है, ज़्यादा डिस्टेंस नहीं दिया है क्योंकि यहाँ पर हमें साइज़ को छोटा ही रखना है इसीलिए। अब यहाँ पर उल्टी साइड जो आपकी ये पहली लेयर है ना, जो हमने सबसे पहले रखी है ऊपर की तरफ, यहाँ पर हमें सिलाई लगा लेना है। जो हमारी फर्स्ट वाली है जो छोटी लगेगी आपको, वहाँ पर हमें सिलाई लगा लेना है। अब सिलाई लगाने के बाद यहाँ पर देखिए एक जो सेकंड वाली है ना, उसे हम छोड़ देंगे और थर्ड वाली जो है पट्टी उसे कट कर देंगे इस तरीके से। सेकंड वाली को हम फोल्ड करने के लिए रख रहे हैं, इसे आपको इस तरीके से डबल फोल्ड करना है। ये देखिए इस तरीके से डबल फोल्ड करके सिलाई लगा लेना है आपको। तो यहाँ पर मैंने डबल फोल्ड करके सिलाई लगा ली है इस तरीके से। तो देखिए मैं इसे इस तरीके से कमर में अटैच नहीं करूँगी सिलाई लगा के, लेकिन अगर आपको इसे साड़ी पर ऊपर की तरफ से अटैच करना पसंद नहीं है तो आप यहाँ पर दोनों को इस तरीके से स्टिच कर दीजिएगा आपस में। तो आप यहाँ पर सिलाई कर भी सकते हैं, मैं यहाँ पर सिलाई नहीं करूँगी।
और इसको हम इस तरीके से डबल फोल्ड करेंगे, इसीलिए हमने यहाँ पर डेढ़ से दो इंच एक्स्ट्रा लिया था। अब इस तरीके से यहाँ पर भी हम इसे ब्लाउज के साथ सिलाई कर देंगे, बिल्कुल बराबर में लेते हुए। अब हम यहाँ पर फ्लावर बनाएँगे, जिसके लिए मैंने डबल फोल्ड कपड़ा लिया हुआ है और इसकी चौड़ाई यहाँ पर सिक्सटीन इंचेस से आप कम भी ले सकते हैं और यहाँ पर लंबाई मेरी थ्री इंचेस है। अब इसके बाद इसे इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे राइट साइड ही और फ्रिल्स लगाएँगे हम इसमें चुन्नट्स कुछ इस तरीके से। पूरे में आपको चुन्नट पास पास लगाना है, हमने कपड़ा यहाँ पर ट्रिपल लिया है इसीलिए तो आपको बिल्कुल पास पास चुन्नट लगाते जाना है, जैसे वीडियो में बताया है फिंगर की हेल्प से। तो इस तरीके से मैं पूरी ये फ्रिल के लिए चुन्नट लगा दूँगी। अब चुन्नट लगाने के बाद में आपको इसे इस तरीके से फोल्ड करना है तीन से चार बार और नीडल से और थ्रेड से इसे बिल्कुल स्टिच कर देना है और फोल्ड करते जाना है इस तरीके से और आपको स्टिच करते जाना है नीडल से और थ्रेड से। तो इस तरीके से हम पूरा इसे स्टिच करते जाएँगे, बनाते जाएँगे और इस तरीके से आपको बीच बीच में स्टिच करते जाना है इसे और पूरा फ्लावर हम तैयार कर लेंगे। और यहाँ पर एंड में आपको इसे इस तरीके से फोल्ड कर लेना है और स्टिच कर देना है। यहाँ पर हम दो से तीन बार स्टिच लगाकर नॉट बना देंगे ताकि ये फिक्स हो जाए, हिले ना। तो इस तरीके से मैंने नॉट बना दी है। अब यहाँ पर हम इसके लिए नीचे बेल्ट बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने डबल फोल्ड कपड़ा लिया हुआ है, सॉरी दो लेयर में कपड़ा लिया है और इस तरीके से इसे तिरछा रखे देंगे ताकि ये नीचे से चौड़ा रहे और ऊपर की तरफ से सकड़ा रहे, मतलब कम रहे। मैं आपको इसका मेज़रमेंट भी नाप कर दिखा दूँगी और नीचे से बिल्कुल स्ट्रेट लेंगे, आप चाहे तो गोलाई में भी ले सकते हैं। तो इस तरीके से ले लिया है मैंने इसे। नीचे की तरफ से ये चौड़ाई में ज़्यादा है, मैं इसका मेज़रमेंट दिखा देती हूँ। चौड़ाई में नीचे से ये साढ़े चार इंच है और ऊपर से ये ढाई इंच है। अब यहाँ पर राइट साइड को अंदर रखते हुए आपको इस तरीके से सिलाई लगा देना है इसमें। ये ऐसी दो पट्टियाँ है हमारी, फ्लावर के नीचे अटैच करेंगे हम इसे। तो इस तरीके से हम सिलाई लगा देंगे इसे, नीचे की तरफ पे सिलाई लगा देंगे और अब हम इसे पलट देंगे। सिंपली आपको इसे पलट देना है। मैंने पलट दिया है और आपको इस तरीके से फ्लावर पर अटैच कर देना है इन दोनों को। आप ऊपर नीचे या बराबरी में भी अटैच कर सकते हैं। तो मैंने अटैच कर दिया है। अब अटैच करने के बाद यहाँ पर हम फ्लावर और दोनों पार्ट्स को अटैच कर देंगे। तो इस तरीके से इसे भी मैं अटैच कर दूंगी यहाँ पर और आप देख सकते हैं हमारा पूरा ब्लाउज़ बनकर तैयार है। यहाँ पर आपको इसे हटाकर पल्लू जमा लेना है साड़ी का और इसके ऊपर इसे लगा लेना है। साड़ी के पल्लू के ऊपर सेट करते हुए आप इसे अटैच कर दीजिएगा। और आप अगर ये ऊपर से नहीं चाहते हैं तो आप इसे कवर भी करके पूरा स्टिच कर सकते हैं। साड़ी का पल्लू आपका जाएगा लेफ़्ट साइड की तरफ। और ये देखिए यहाँ पर हमने हुक और आई लगा दिए हैं। तो आप साड़ी पहनने के बाद इस तरीके से यहाँ पर टक कर सकते हैं।
ये देखिए हुक और आई और यहाँ पर आपका पल्लू रहेगा साड़ी का और इस तरीके से आपको लगा देना है। आप यहाँ पर चाहे तो टच बटन का यूज़ भी कर सकते हैं, जो भी आप लगाना चाहे आपके अकॉर्डिंग लगा सकते हैं। और यहाँ पर मैंने इसे अटैच नहीं किया है और लुक जो है इसका बहुत ही सुंदर आया है। और यहाँ पर जैसे कि मैंने कहा था कि हम इन्हें प्रेस से सेट करेंगे, सिलाई नहीं लगाएंगे, तो सिलाई अगर लगाते तो इसका लुक ख़राब हो जाता है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं मैंने प्रेस से ही इन्हें सेट किया हुआ है और फ्लावर पर मैंने शो बटन का यूज़ कर लिया है जिससे ये और ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो ऑल ओवर ब्लाउज़ हमारा कंप्लीट हो गया है फ्रंट पार्ट का। सो आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा प्लीज़ बताइएगा और मुझे Instagram पर ज़रूर फॉलो kijiega. फिर मिलती हूँ गाइस मैं नेक्स्ट video में किसी नई चीज़ के साथ। तब तक के लिए bye bye and thanks for watching guys.